नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड रिजल्ट को लेकर। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बोर्ड का रिजल्ट जो है मई के ही लास्ट वीक में जारी होने वाला था, पर कुछ कारणों की वजह से अभी तक रिजल्ट नहीं जारी हो पाया। क्या है वो कारण, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है कि बहुत सारे स्टूडेंटों को जो है प्रैक्टिकल छूट गया था। उस प्रैक्टिकल छूट जाने की वजह से जो है एग्ज़ाम आप लोग का रिजल्ट जारी करने में काफ़ी देरी हो रही है। मैं खबरों को पूरा विस्तार से बताता हूँ। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, बेल बटन पर क्लिक करो, क्योंकि EXAMSTORE लगातार आपके लिए लेटेस्ट अपडेट हुआ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराता है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेटेस्ट स्टार्टेड। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि uttarpradesh बोर्ड के छात्रों की परीक्षाएं खत्म होने के बाद से ही रिजल्ट जो है की प्रतीक्षा है। हालांकि बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षाएं दोबारा शुरू होने से इतना साफ हो गया है कि नतीजे जो हैं आने में कुछ समय लगेगा। 20 मई को जिन छात्रों की परीक्षाएं छूट गई थी उनकी बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है संपन्न हुई हैं। इस बारे में आपको मैं बता रहा हूं, ताज़ा है, देख सकते हैं कि मई महीने की शुरुआत में ही पूरा हो गया था। अब स्टूडेंट की जो है ईमेल आईडी इकट्ठी की जा रही है और इस बार छात्रों को जो है रिजल्ट ईमेल पर भी भेजा जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक अनोखा पैटर्न जो है अपनाया जा रहा है। इस बारे में अभी कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं की। ऐसा माना जा रहा है कि जून के, जून महीने के फर्स्ट वीक में जो है आप लोग का देखिए रिजल्ट यहाँ घोषित करने की बात की जा रही है, जो मैं आपको लगातार बता रहा हूँ गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से आपको रिजल्ट देखना है। आप दो साइड जानते हैं, तीसरा जो है सरकारी रिजल्ट पे भी जा सकते हैं। इस बार मेल पर भी आएंगे आपके परिणाम। तो यहाँ जितने जिन लोगों ने ईमेल आईडी डाला है उन लोगों को देख सकते हैं कि इस बार बोर्ड ने तैयारी शुरू कर दी है। मेल आईडी पर भी आप लोग का रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। तो गाइज ये रही जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत सारे स्टूडेंट लगातार जो है comment सेक्शन के माध्यम से पूछ रहे हैं कि रिजल्ट अभी तक क्यों नहीं जारी किया गया। तो मैंने आपको बता दिया है कि रिजल्ट क्यों नहीं जारी किया गया है गाइज, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंटों का जो है 20 मई का प्रैक्टिकल का एग्जाम छूट जाने की वजह से दोबारा उसको कंडक्ट कराया गया है। इस वजह से जो है आपके रिजल्ट में देरी हो रही है। कयास लगाया जा रहा है कि जून के फर्स्ट वीक तक जो है आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और आप सभी जो है बहुत सारे अच्छे नंबरों से पास होने वाले हैं। तो गाइज इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव you all.